हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम इंस्टॉल कर सकते हैं Amazon Prime Video APP को हमारे Windows 11 के PC या फिर laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल वीडियो है, तो चलिए अपनी वीडियो के लिए। तो सबसे पहले हम जाएंगे Chrome में। हम यहाँ पे लेटेस्ट Google Chrome का अपडेटेड वर्जन जो होगा, लेटेस्ट Google Chrome जो होगा उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है Amazon Prime Video और हिट करना है एंटर की के ऊपर अपने कीबोर्ड के। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आएगा Amazon Prime का, तो इसे हमें ओपन करना है। तो इसे हम ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे Amazon Prime आ चुका है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे जो थ्री डॉट दिख रहे हैं, इन थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। और अगर आपका लेटेस्ट वर्जन नहीं है Chrome का तो आपको मोर टूल्स में जाना है और यहाँ पे Shortcut मिलेगा। मोर टूल्स में जाने के बाद पुराने वर्जन के लिए Shortcut मिलेगा। नया वर्जन होगा लेटेस्ट, तो यहाँ पे जाएंगे save & share में और यहाँ पे क्रिएट अ Shortcut होगा, तो क्रिएट अ Shortcut के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं यही नाम रखूंगा। IMP क्या है इसके अंदर, ओपन एज अ window, इसे सेलेक्ट करना है, चेक मार्क लगा देना है, यहाँ पे क्रिएट अ पर क्लिक करना है। तो नया window यहाँ पे ओपन हो जाएगा और इसे हम बंद कर लेंगे। इसे मिनिमाइज या बंद कर सकते हैं, इसे क्लोज कर लेंगे। तो उसके बाद ये इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे देखिए इसका Shortcut आ चुका है। स्टार्ट में जाएंगे तो यहाँ पे भी Amazon Prime आ चुका है। यहाँ से इंस्टॉल आप ओपन कर सकते हैं या फिर desktop से। मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे Prime ओपन हो चुका है। इसे लॉग इन कर दीजिए और इसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसे क्लोज कर लेता हूँ। अगर आप इसे नहीं चाहते, इसे डिलीट मारना चाहते हो, वो भी बहुत सिंपल है। इसे ओपन कर लीजिए। मैं desktop से इसे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद अनइंस्टॉल करने के लिए आप इन थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको uninstall welcome to Prime Video, जो कोई भी नाम आपने दे रखा होगा वो आएगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे इसे चेक नहीं करना, also delete data from Chrome, इसे वैसे ही रखने देना है और रिमूव के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये यहाँ से रिमूव या फिर अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था इंस्टॉल करने का या फिर अनइंस्टॉल करने का हमारे Amazon Prime Video APP को हमारे Windows 11 PC या फिर laptop में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।